Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, clean science and technology limited की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम में 201.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 229 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 235.9 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 122.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 121.9 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 151 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम डाउन है लेकिन एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस डाउन है। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया है 78.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 107 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 84.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 58.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 62.9 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस 5.55 रुपीज़ का है। Quarter on quarter year on year दोनों में बहुत ही ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स अगर देखिएगा तो बहुत ज़्यादा वीक निकल के आया, क्योंकि प्रॉफिट और इनकम दोनों बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो नंबर मिलियंस में है। इनकम है 200 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 229 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 244.9 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 122 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 121 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 151 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम डाउन है, एक्सपेंसेस इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इनकम डाउन है तो एक्सपेंसेस भी डाउन हुआ। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 78 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 107.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 93.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 58.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80.9 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 70 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस 5.51 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का स्टैंडअलोन हो या कंसोलिडेटेड, बहुत ही वीक रिजल्ट कंपनी पेश कर, इसको मार्केट निगेटिव मिलेगा और इसके शेयर्स में फॉल देखने को मिल सकती है। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.